तो ले ले चला। हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। तो दोस्त, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जितने भी प्रश्न 2019 में आए हुए थे उनको मैं यहाँ पर आपको कराने का प्रयास करूंगा, जितने सेट में बने थे। तो जैसे अभी तक आप लोगों ने छोटे-छोटे एग्जाम देखे थे जिसमें 9 का डिविजिबिलिटी आ जाता था, 8 का आ जाता था। हालांकि इसकी चर्चा मैं आगे भी आपसे करता रहूंगा, ऐसा नहीं है, इसके आगे भी हमने शुरुआत करेंगे, लेकिन थोड़ा सा हम प्रश्नों को लिए हैं तो आप देखते रहे कितने प्रश्न कर सकते हैं हम लोग। तो सवाल थोड़ा थोड़ा सा है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे, समझिएगा। यदि 9 अंकों की संख्या, यदि 9 अंकों की संख्या nine eight five, nine eight five X three six seven, three six seven eight Y, eight Y, ये देखो सवाल दिया था, संख्या 72 से विभाज्य हो, संख्या 72 से विभाज्य हो तो फोर एक्स माइनस, तो four x minus three Y का मान क्या होगा। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए थे, 5 4 3 6, 5 4 3 और 6, यही बात आपसे पूछा था। अब ध्यान दीजिए, अब यहां पर देखिए 72 संख्या है बच्चा, यहां पे देखिए 72 से डिविजिबल आपको करना है। तो 72 में देखो, 72 को करने के लिए दो नियम का पालन करना पड़ेगा, या तो एक 8 का कर लो, एक 9 का कर लो, 9 और या तो 8 का, किसी एक का करके तो कर नहीं सकते हो क्योंकि दो वैल्यू है तो दोनों को निकालना पड़ेगा। क्योंकि 8 का नियम तो पता है कि अंतिम के 3 अंकों में 8 से भाग जाना चाहिए, तो 8 से जब भाग दोगे तो 8 9 72, 6 बचेगा, 6, और फिर 8 से 8 60 के पास कौन है, 64, यानी y का मान बच्चा कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। Y का मान कितना आ गया, 4।
देखो नहीं समझ में आया तो बात समझाता हूं भाई। सात सौ कुछ तो होगा, इससे आपको आठ से भाग देना है, क्योंकि आठ का नियम तीन अंकों में फॉलो होता है, समझना। तो आठ नवा बहत्तर करेंगे, देखिए तो यहाँ छह आएगा। अब आठ से कटने वाला छह के आगे कौन संख्या, यानी चार होता तो आठ अट्ठे चौसठ हो जाता, तो समझ पे। तो यानी y का जो मान है बच्चे वो कितना आ गया, चार आ गया। Y का मान क्या आ गया, चार आ गया। आप समझिए, अब मैं बताया कि भाई संख्या क्या है, nine eight five x three six seven eight और फोर आ गया तो फोर लिख लो, सही बात है। आप देखिए नौ का नियम क्या कहता है, सभी संख्याओं का योगफल भी नौ से डिविजिबल होना चाहिए, यही तो है। तो आप बताओ छह तीन नौ गया, नौ तो गया आपस में, ठीक है। अब देखो पांच और चार नौ गया, अब आठ आठ सोलह, सोलह हो गया और सात तेईस, तेईस के बाद कौन सी संख्या नौ से कटेगी, सत्ताईस। तो तेईस में कितने कमी हुई, चार की, यानी चार और हो जाता तो कट जाता। तो यक्स की भी मान कितनी आ गई बच्चे, चार आ गया। तो यक्स का भी मान चार आ गया, वाई का भी मान चार। आपको इसी में रखना था, तो आप हमको बताओ चार गुणा चार माइनस तीन गुणा चार, तो आप कहोगे सर ये हो जाएगा चार चौक का सोलह और माइनस बारह, और बोले तो उत्तर कितना, चार के। तो ये सवाल का उत्तर। कई सवाल हैं इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, एक एक से समझते चलिए, मैं आपको बताता चलूंगा। तो ये तो पहला क्वेश्चन था। अब जिसको समझ में ना आया वो देख ले, फिर आगे मैं चलता हूं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न क्या दिया था, चलिए दूसरा प्रश्न दिया था कि यदि आठ अंकों की संख्या, यदि आठ अंकों की संख्या क्या है, आठ अंकों की संख्या एक सौ उन्यासी one seven nine X zero nine one Y nine one Y संख्या अट्ठासी से विभाज्य है, संख्या अट्ठासी से विभाज्य है, संख्या अट्ठासी से विभाज्य है तो फाइव एक्स माइनस, तो फाइव एक्स माइनस आठ वाई का मान होगा, आठ वाई का मान होगा। इसके पास भी ऑप्शन दिया गया था पाँच पाँच चार नौ सात, एक दिया था पाँच, बी दिया गया था चार, सी दिया गया था नौ और डी दिया गया था सात। सही है। चलिए अब देखिए यहाँ पर नियम क्या है बच्चा, यहाँ पे नियम है अट्ठासी का। अट्ठासी का नियम देखो अट्ठासी, यानी या तो आठ से डिविजिबल हो या तो ग्यारह से। सही बात है, यही तो बात है। अब हम पहले आठ के नियम को देखेंगे। आठ का नियम इन तीन पे फॉलो करेगा, ध्यान दीजिए, इसी तीन पर आठ का नियम फॉलो करेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप करते हो वन नाइन वाई, ध्यान समझिए, डिवाइड करते हो आठ से, तो आप कहते हो आठ एक का आठ एक ग्यारह, फिर आठ एक का आठ तीन, यानी क्या आठ चौक बत्तीस होगा, यानी यहाँ दो चाहिए, यानी y का मान कितना हो गया दो, ये हो गया आठ दूना सोलह, क्योंकि y का मान हो गया दो। क्लियर हो गई। अगर y का मान दो हो गया, y का मान दो हो गया तो x का ग्यारह का नियम करना है, आप ध्यान देना। ग्यारह क्या कहता है, one seven nine x zero nine one और टू। ग्यारह कहता है कि सम संख्याओं के अंकों को जोड़कर और विषम संख्याओं के अंकों को जोड़कर घटा दीजिए, तो उसका अंतर या तो जीरो आना चाहिए या ग्यारह से विभक्त होना चाहिए, या ग्यारह खुद भी आ सकता है, ग्यारह से विभक्त हो सकता है। तो बात क्लियर हो गई। तो अब भाई समझ में बात आ गई कि क्लियर है, ठीक है। तो देखो नौ दो ग्यारह, ग्यारह प्लस एक्स, ग्यारह सात अट्ठारह प्लस एक्स, अट्ठारह प्लस एक्स हो गया, माइनस, ये तो विषम वाले हो गए, सम वाला जोड़िए, एक एक नौ दस, दस एक ग्यारह, ठीक है, यानी यहाँ क्या मान रख दें कि जीरो है, जीरो तो नहीं आ सकता, लेकिन अट्ठारह चार बाईस में से ग्यारह घटाए तो ग्यारह हो सकता है, यानी x का मान कितना आ गया चार, तभी ना बाईस में से ग्यारह गए ग्यारह हो जाएगा। जब x का मान चार आ गया तो आप कहेंगे पांच चौक का बीस, तो पांच चौक का बीस और सोलह, बीस में से सोलह गए, सिंपल सी बात हो गई। तो अट्ठासी का नियम भी आप समझ पाए होंगे, जो मैंने आप लोगों को समझाया है उस पर मैंने प्रश्न करा रहा हूं, जो प्रश्न परीक्षाओं में आए हुए हैं उन पे चर्चा ही केवल मैं कर रहा हूं। आइए आगे वाले देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन पे चलेंगे। अट्ठासी के नियम पर ही आया था ये भी, तो अट्ठासी का नियम तो मैं आपको बता ही दिया हूं, बोलिए। तो अट्ठासी के नियम पे हमको लग रहा है बहुत ज्यादा सवाल इस पे अट्ठासी के नियम और बहत्तर के नियम पर आए थे। <coughs> चलो सब अट्ठासी पे बहुत आया तो करा देता है दो सवाल और। तो तीसरा सवाल देखिए क्या कहता है, यदि नौ अंकों की एक संख्या है बत्तीस यक्स चार सौ ग्यारह, चार सौ ग्यारह फाइव वाई टू और जो कि डिविजिबल है एट्टी एट से, तो y के न्यूनतम संभव मान है, y के न्यूनतम संभव मान क्या होंगे, और यह दिया है four x minus y, four x minus y. तो देखो ये भी अट्ठासी का नियम है, ठीक है। तो आप समझ पाए क्या करेंगे, वही काम करना है, आठ और ग्यारह का, आठ और ग्यारह, क्लियर कर लेंगे। चलिए अगला देखिए क्या आया था इसी पे, ये आठ ग्यारह का है बच्चा, कर लोगे आप लोग। फिर देखो उसी पे एक प्रश्न आया आठ ग्यारह का, समझते रहिएगा कि कितने प्रश्न आए थे इससे। ये दस अंकों की संख्या है बीस चौरानवे, बीस चौरानवे एक्स चौरासी थ्री वाई टू, ये दस अंकों की संख्या आ गई थी। और ये भी डिविजिबल किससे है बताओ, अट्ठासी से हो, तो आपसे पूछा था five x minus seven y, five x minus seven y का मान होगा। तो फिर कर सकते हो आप, कर देता हूं इसको।
इसको मैं आपसे करा कर देता हूं, ठीक है, एक आग बीच में करते चले। देखो यह आठ और ग्यारह से, ये तीन नियम का तो फॉलो करना ही पड़ेगा भाई। तो आप दिमाग में रखो कि थ्री बाई टू को आप किससे भाग दे रहे हो, हाँ आठ से। अब भाई तीन है, तीस हो सकता है, ऐसे ऐसे हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देना कि कुछ संख्या तो ज्यादा आएगी। जैसे अगर मैं करूं आठ तीन चौक आठ चौक बत्तीस कर दूं, कितना कर दूं, आठ चौक बत्तीस कर दूं, और अगर बत्तीस करता हूं मैं तो यहां तीन आना चाहिए, तीन आएगा बच्चे तभी तो एक कटेगा, यानी हर हाल में y का मान यहां से क्या होना चाहिए, पांच, तभी तो कटेगा। ये तो हो गया सात पचे पैंतीस, ये क्या हो गया सात पचे पैंतीस। चलो अगर ये वाला सात पचे पैंतीस हो गया तो अब आप ग्यारह का नियम जानते हैं, बीस चौरानवे यक्स आठ चार तीन, वाई का मान पांच आया था तो पांच और दो कर लेंगे, पांच और दो कर लेंगे। अब वही विषम संख्याओं का स्थान विषम से और सम का सम से लेकर घटा देंगे, तो घटाइए तीन दो पांच, ठीक है, पांच पांच आठ तेरह, तेरह चार सत्रह और सत्रह सत्रह रह गया। विषम वाला सम वाला जोड़िए, पांच चार नौ, नौ प्लस यक्स नौ, नौ नौ अट्ठारह और दो बीस, बीस प्लस यक्स। अब भाई कितना, इससे कितना घटाने पर सत्रह की ग्यारह आ जाए, तो आपको पता होना चाहिए कि ये सत्रह है तो इसको क्या सत्रह में क्या जोड़े कि ग्यारह ग्यारह विभक्त हो जाए, तो आठ जोड़ना पड़ेगा, यानी अट्ठाईस होना पड़ेगा। तो यक्स का मान कितना आ गया, आठ आ गया। अगर यक्स का मान आठ आ गया तो हम यहाँ क्या करेंगे, पांच अट्ठे चालीस कर देंगे, और चालीस में से पैंतीस निकाल दोगे तो कितना बचेगा बताओ, पांच। तो यही सवाल का क्या था उत्तर। देखो इतने आसान आसान से प्रश्न बने हुए हैं, ऐसा कुछ है नहीं, आपको केवल डिविजिबिलिटी नियम पूरा दिमाग में होना चाहिए तो आप कर लोगे। देखो एक आध प्रश्न और करते हैं। प्रत्येक पेपर में ऐसा प्रश्न पूछा गया, मैं दिखाता हूं कौन सा कौन सा है। अभी आपके दिमाग में पूरा वो हो जाएगा कि अगर ऐसे प्रश्न आते हैं तो इसी तरीके से हमको करना है। देखिए एक प्रश्न ये भी आया, दस अंक की संख्या है तेरह तीस, तेरह तीस यक्स पचपन, यक्स पचपन आठ वाई दो, आठ वाई दो। इसको अट्ठासी से विभक्त करना है। देखो वही बात है, अट्ठासी से विभक्त करना है तो अगर अट्ठासी से विभक्त कर लो तो x प्लस वाई क्या होगा, तो x प्लस वाई क्या होगा। चार ऑप्शन भी दिए गए थे, मैं ऑप्शन भी लेता चल रहा हूं। क्या ऑप्शन था आपका? नौ आठ छः, नौ आठ छः सात। अब देखिए भाई अट्ठासी का नियम है तो आपको ये तो पता होगा कि आठ से कटेगा और किससे कटेगा, ग्यारह से कटेगा। ठीक है, अगर यह आठ से और ग्यारह से कटता है तो आप आठ के नियम को देखेंगे। देखो अब एक चीज दिमाग में रखना, दो बातें दिमाग में रखना। आठ का नियम दो तरीके से फॉलो होता है ना। पहली तरीका कि अगर जैसे सात सौ बहत्तर है, मान लो ये आठ से कट रहा है, माना भी, इसके पहले क्या है, ये विषम है, तब तो तीनों देखना पड़ता है, तब तो आप तीनों क्या करेंगे, देख लेंगे। लेकिन अगर यही सवाल सम का है, जैसे आठ वाई टू है तो इन दोनों के साथ ए वाला है, तो आपको देखना है बस यह कट जाए, और किससे कट जाए, चार जोड़कर, चार जोड़कर। तो इसके पास होता तो दो से कट जाता, लेकिन यहाँ चार जोड़कर। जैसे सात सौ बत्तीस है, हमने बताया था ना कि ये आठ से कट जाएगा, क्यों? क्योंकि ये लास्ट का अंतिम दो अंक आठ से कट रहा है और इसके पहले एक विषम संख्या है। लेकिन सम संख्या भी दिमाग में रख लो, सम संख्या तब काट पाओगे जब आप इसमें चार जोड़ के पहुंचोगे। ध्यान से देखना, बता रहा हूं क्या दिक्कत है, समझ यहां पर विकसित करो। देखो अगर मुझे आठ, आप देखो ये चीजें इसके पहले, इन दोनों संख्याओं के पहले क्या है, सम संख्या है। क्या है, सम संख्या है। अगर यह सम संख्या है बच्चा, तो आपको दिमाग में होना चाहिए यहां जो भी संख्या आएगी उसको चार जोड़कर देखेंगे, चार जोड़कर क्या करेंगे, देखेंगे। जैसे बाईस लो तो बाईस चार छब्बीस नहीं कटेगा, बत्तीस लो बत्तीस चार छत्तीस नहीं कटेगा, बयालीस लो बयालीस चार छियालीस नहीं कटेगा, बावन लो बावन चार छप्पन आठ से कट जाएगा। यानी हर हाल में y का मान तो यहां पर कितना आएगा, पांच। अगर y का मान पांच आया तो संख्या क्या है, देख लो एक बार, तेरह तीस एक्स पचपन आठ पांच दो है। अब आपसे ग्यारह से कटवाना है, ये तो आपका y का मान आ गया, ये क्या आ गया, y का मान आ गया। अब आपको किसका कटवाना है, ग्यारह के नियम से। तो ग्यारह का नियम क्या कहता है, आठ दो दस, दस पांच पंद्रह, पंद्रह और तीन अट्ठारह हो गया, माइनस इधर का पाँच पाँच दस, दस तीन तेरह एक चौदह, चौदह प्लस एक्स। तो ग्यारह का नियम जीरो होना चाहिए या ग्यारह से डिविजिबल होना चाहिए, तो जीरो होने के लिए एक्स का मान कितना आना चाहिए, चार होना चाहिए, तभी ना अट्ठारह में से अट्ठारह गए क्या आ जाएगा, शून्य आ जाएगा। तो एक्स का मान भी कितना आ गया, चार आ गया। एक्स का मान कितना आ गया बच्चे, चार। आप हमको बताओ, आपसे पूछा था एक्स प्लस वाई, आपसे क्या पूछा था, एक्स प्लस वाई, तो आप कहोगे एक्स प्लस वाई तो पांच चार के नौ हो जाएगा। तो सवाल का उत्तर क्या था, ए ऑप्शन था। क्लियर हो गया? देखो इतने आसान तरीके से सवाल बनता है, लेकिन क्या है कि आप नियम जब नहीं जानते रहते हो तो सवाल कठिन हो जाता है। देखो बहत्तर का नियम आया, फिर इसके बाद जो अगला क्वेश्चन आया वो बहत्तर का आया। ये देखिए क्वेश्चन नंबर जो भी हो, दस अंक की एक संख्या eight nine seven, eight nine seven three five three five nine Y nine Y seven X two seven X two seven X two किससे विभक्त है, बहत्तर से विभक्त हो। किससे विभक्त हो, बहत्तर से विभक्त हो। तो आपसे पूछा है थ्री एक्स माइनस वाई, तो थ्री एक्स माइनस वाई का मान क्या होगा। चार ऑप्शन दिए गए थे A B C D. A B C D में दिया गया था आठ तीन आठ तीन सात और पांच, ठीक है, ये चीजें आपको दी गई थी। अब आपको यहां से दिमाग में रखना है कि बहत्तर किससे किससे कटेगा, तो सिंपल नियम वही आठ और नौ से, आठ और नौ से, सही बात है। तो जब आठ और नौ से कट रहा है तो हमको ये देखना पड़ता है आठ के नियम में अंतिम का, अंतिम का अंक कट जाना चाहिए था। ध्यान समझना मेरी बात को।
चलिए यहाँ x है और यहाँ y है, तो पहले x का मान हम निकालेंगे। किसका मान निकालेंगे? तो सात एक्स दो डिवाइड बाई आप आठ कर रहे हो तीन अंक पे, तो आप बताओ आठ नवैया बहत्तर, यहाँ तीन आएगा बच्चे तभी कटेगा, क्यों? क्योंकि इस यक्स का मान होना क्या चाहिए? पांच, तभी ना पांच में से दो गए तीन आएगा, और यहां दो उतारोगे तो बत्तीस हो जाएगा, तो आठ चौक बत्तीस हो जाएगा। यानी हर हाल में x का मान, यहां पे x का मान कितना आ गया? पांच। अगर x का मान पांच आ गया, अगर बच्चे x का मान कितना आ गया? पांच आ गया, तो आपको इस कंडीशन पे जाना पड़ेगा। क्या कंडीशन है देखो, eight nine seven three five nine Y seven five और टू। फाइव का मतलब इस x की जगह में पांच रख दिया, क्योंकि अब मुझे नौ से विभक्त करना है, तो नौ से जाएगा तो नौ नौ से, ये तो नौ नौ गया, सात और दो गया, नौ हो गया, ठीक है, सात पांच पन, आठ सात पंद्रह और तीन अट्ठारह गया, तो बचा क्या क्या, पांच पांच दस और आठ बच गया, दस आठ अट्ठारह होता है ना, तो यानी y का मान कितना आ गया बच्चे, आठ। Y का मान कितना आ गया, आठ। अब यहां से रख दो, y का मान आठ आ गया तो यहां रख दो, तो तीन गुणा पांच माइनस y का मान आठ, तो पांच तिहाई की पंद्रह, पंद्रह माइनस आठ यानी उत्तर कितना आ रहा होगा, सात। ये भी बहुत अच्छा सवाल आया था, देखो ये भी बहुत अच्छा सवाल आया था। क्लियर है? अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, दस अंक की संख्या है six seven one two seven one two seven Y seven six Y seven six Y seven six X two X two जो कि अट्ठासी से विभक्त है, तो बच्चा निकालना क्या है, seven X minus two Y, seven X minus two Y का मान बताना है।
तो ऑप्शन दिया था तीन पाँच दस सात, तीन पाँच दस और सात, ये चार ऑप्शन आपके पास दिए गए थे, तीन पाँच दस और सात। चलिए अट्ठासी का नियम है, जैसा कि आप लोग बहुत से अट्ठासी कर चुके हो तो ध्यान समझना क्या लेना है, आठ और ग्यारह। आठ के इन दोनों के पहले सम संख्या है, तो सम संख्या है तो चार जोड़ कर करना है, तो बत्तीस चार छत्तीस बयालीस चार छप्पन होगा, यानी यक्स का मान तो डायरेक्ट आ गया। यक्स बराबर कितना आ जाएगा, पाँच। बोलो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, क्या कुछ और कंडीशन लिखा है क्या? देखो भाई सिक्स एक्स टू में आठ से डिवाइड करना, ध्यान देना, सिक्स एक्स टू में किससे डिवाइड करना है, आठ से। तो आठ अट्ठे चौंसठ होता है, आठ अट्ठे चौंसठ, आठ के पास। तो आप बताओ आठ सत्ते छप्पन भी कर सकते हो, आठ सत्ते एक सेकंड, आठ x two six x two है, ओहो six x two, six x two में अगर जैसे आठ से आप डिवाइड करते हो तो आठ सत्ते मान लो छप्पन भी करते हो तो यहाँ कुछ ऐसा आना चाहिए जो कटे, तो यहाँ तीन ले लो, क्या ले लो, तेरह में से छह गए सात हो जाएगा और दो आठ नौ बहत्तर, तो एक्स का मान यहाँ तीन भी ले सकते हैं। एक्स का मान कितना के बच्चे यहाँ से तीन आएगा। अगर एक्स का मान तीन आ गया, कितना आ गया, एक्स का मान तीन आ गया, तो आपसे ग्यारह का निकालना है, तो क्या है देखो सेवन, सही है, six seven one two seven Y Y seven six three two, सही, अब सही होना चाहिए। चलिए तो देखते हैं वाई क्या आएगा। तो देखिए आपसे ग्यारह से काटना है तो छः दो आठ, आठ प्लस वाई आठ दो दस, दस और सात सत्रह, सत्रह प्लस वाई माइनस में सात तीन दस, दस सात सत्रह, सत्रह और एक अट्ठारह, अट्ठारह छः चौबीस। तो भाई साहब अगर इसको सेम करना है तो y का मान हर हाल में क्या होना चाहिए, सात, तभी तो दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, जीरो आएगा। तो y का मान आ गया बच्चे सात, y का मान आ गया सात। अब आपसे पूछा है सात त्रिक इक्कीस माइनस दो सते चौदह, तो इक्कीस में से चौदह गए, तो ये सवाल का उत्तर। ये सब चीजों से देखो सवाल कितने सवाल पूछे गए, और सवाल है अभी देखिए इसमें कितने सवाल हर पेपर में पूछा गया, सबको करा देता हूं आज डिविजिबल नियम वाला। फिर कल आगे वाली क्लास होगी, फिर उस पर दूसरे दिन फिर जो आप गुणनखंडों पर आधारित प्रश्न पढ़े हैं उस पर होगा। तो ऐसे ऐसे चलते रहेंगे हम लोग। ये बड़ा अच्छा सवाल पूछा था, ग्यारह अंक की संख्या है five Y five Y five eight eight five eight eight four eight four eight zero five X six, यदि x बराबर y के हो, y के हो और यदि ये बहत्तर से डिविजिबल होता हो, बहत्तर से डिविजिबल होता है तो रूट एक्स वाई, रूट में एक्स वाई क्या होगा। ऑप्शन भी दिया गया था सात तीन टू रूट सेवन और रूट सेवन। सही बात भाई, x बराबर तो यहाँ पे तो एक ही वैल्यू आप निकाल लो, काम बन जाएगा, यही वाले से निकाल लो केवल। तो पा एक आठ और नवा बहत्तर ना, आठ का नियम और नौ का नियम लगेगा। तो आप बताओ आठ के नियम में तीन अंक ही देख लेते हैं अंतिम के, तो देख लो फाइव एक्स सिक्स भागे आठ, ठीक है। तो अगर आठ छक अड़तालीस लेता हूं मैं, एक बार दिमाग में रखो, आठ छक अड़तालीस लेता हूं तो यहाँ हर हाल में सात, आ, लास्ट में सिक्स है, एक सेकेंड, लास्ट में क्या है बच्चे, सिक्स है।
तो लास्ट में सिक्स है, तो इसलिए नियम जो है हमको ये लगाना पड़ेगा कि भाई साहब यहाँ पर क्या संख्या सिक्स ही है। एक सेकेंड देख लेता हूँ, हाँ सिक्स ही है। तो मैंने आठ छह अड़तालीस लिया, तो यहाँ बच्चे आठ के किस टेबल में, आठ के किस टेबल में छह आता है, यानी आठ सते छप्पन इसमें आना चाहिए, तो यहाँ पांच आना चाहिए, और पांच आने के लिए यहाँ आपका बना है आठ, यानी यहाँ होना कितना चाहिए तीन, तभी ना तेरह में से आठ गए पांच होगा, तेरह में से आठ गए। या अगर इससे बड़ा लेंगे हम, मान लो इससे बड़ा लेते हैं सात अट्ठे छप्पन, एक बार चेक कर लेता हूं मैं, एक बार मैं इससे बड़ा लेता हूं आठ सते छप्पन, तो इस हिसाब से तो तीन आ रहा है, कितना आ रहा है तीन, जिस हिसाब से आप लगा रहे हैं आठ छक अड़तालीस, तो यक्स का मान तीन आ रहा है, और यक्स और बराबर वाई के है, तो इस कंडीशन में तो दोनों उत्तर क्या हो जाएंगे, तीन के बराबर हो जाएगा। भाई अगर फाइव एक्स सिक्स में हमने आठ से भाग दिया तो यहाँ पर कितना आ रहा है आठ सते अगर मैं छप्पन करता हूं, यहाँ मुझे आठ छक अड़तालीस, आठ छक आठ छक अगर मैं अड़तालीस करता हूं तो यहाँ मुझे कितना चाहिए, पाँच चाहिए। पाँच चाहने के लिए यहाँ मुझे तीन चाहिए, तभी ना तेरह में से आठ गए पाँच हो जाएगा, छप्पन करेंगे कट जाएगा, यानी यहाँ तीन, यक्स का मान तीन हो गया। तो और अगर यक्स बराबर वाई है तो तीन गुणा तीन यानी तीन ही आ जाएगा, तीन त्रिक्का नौ। समझ में आ गई बात, आगे लगाने की जरूरत ही नहीं। मैंने सोचा सात के बाद यहाँ कंडीशन होना चाहिए था x not equal to Y के, ये सवाल में x not equal to Y होना चाहिए था। चलो जो दे दिया तो भाई, अब एक का मान तीन आ गया तो दोनों का तीन तीन हो गया, तो तीन रूट तीन कितना हो जाएगा भाई, नौ का रूट कितना हो जाएगा, तीन ही होता है ना। चलो अगला सवाल देखो, ये सब सवाल आए हुए हैं, वही मैं आपको कराया हूं। देखिए पूरे पेपर का ही वो मैंने करा दिया कि आप इसको देख के देखो। चौवालीस का भी नियम आया, देखो क्वेश्चन नंबर बारह होगा, यदि छह अंकों की संख्या one five x, one five x, one y two, one y two किससे डिवाइड हो जाए? चौवालीस से। तो आपसे पूछा है x प्लस वाई क्या होगा, तो आपसे पूछा है x प्लस वाई क्या होगा, वाई टू, हाँ ठीक, छः आठ सात नौ, छः आठ सात और नौ, ठीक है, यही आपसे पूछा था। आप ध्यान दीजिए, देखिए ग्यारह चौक चौवालीस होता है बच्चे, ग्यारह और चार का नियम, चार का नियम आप जानते होंगे कि अंतिम का दो अंक चार से विभक्त होना चाहिए, यानी यह वाला अंतिम का दो अंक चार से विभक्त होना चाहिए। तो आपको पता है y कितना हो जाएगा, तीन, क्योंकि चार अठे बत्तीस हो जाएगी। अगर y तीन हो गया तो y का मान तो निकल गया भाई तीन। अब हमें x का निकालना, x में चार का नियम, ग्यारह का नियम, तो पंद्रह x वन तीन और दो है, तो ग्यारह का नियम क्या कहता है, दो एक तीन तीन पाँच आठ, और तीन प्लस एक्स चार प्लस एक्स हो गया, तो चार प्लस एक्स, तो चार प्लस एक्स, तो बताओ यानी यहां भी कितना मान होना चाहिए, चार, तभी तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा, जीरो के बराबर। तो आप बताओ x का मान आ गया चार, तो चार और प्लस तीन कितना हो गया, सात, तो उत्तर हो गया सात। क्लियर। तो ये देखो चौवालीस का नियम पूछा, सिंपल हुआ। और आगे देखते हैं, फिर अट्ठासी का नियम पूछा, यदि छह अंकों की संख्या, यदि छह अंकों की संख्या क्या है, छह अंक की संख्या six x two nine zero four nine zero four, six x two nine zero two nine zero four को अट्ठासी से डिविजिबल करना है, अट्ठासी से डिविजिबल करना है, तो x का मान क्या है, डायरेक्ट केवल x का मान आपसे पूछा, आठ सात आठ सात पाँच और छः। आप हमको बताओ ये नियम किसको फॉलो करता है? आठ और ग्यारह को। यह नियम किसको फॉलो करता है? आठ और ग्यारह को। आठ तीन अंकों पे लागू होता है, तो यहाँ तीन अंक तक कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये मान पता है सबको, तो केवल हमें ग्यारह का नियम फॉलो करना पड़ेगा। कर लीजिए, नौ चार तेरह, तेरह प्लस एक्स और ये छः दो आठ। तो भाई साहब यहाँ पर हमको ग्यारह लाना पड़ेगा या जीरो लाना पड़ेगा, तो जीरो तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ कोई माइनस रख नहीं सकता। तो क्या रख दूं कि उन्नीस हो जाए, उन्नीस में से आठ गए ग्यारह हो जाए, तो यहाँ एक्स का मान मुझे क्या रखना पड़ेगा? छः, तभी उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस में से आठ गए ग्यारह हो जाएगा, तो उत्तर क्या हो गया? छः। बोलिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए क्या आया था। बारह से विभाज्य भी आया इस परीक्षा में, बारह से भी विभाज्य आया। तो बारह का नियम देखो, बारह से विभाज्य आया, क्या आया सवाल? यक्स का न्यूनतम मान क्या है जिससे five one seven, five one seven x three two four, x three two four संख्या बारह से विभाज्य हो जाएगी। संख्या बारह से विभाज्य हो जाएगी। जीरो एक दो तीन, जीरो एक दो और तीन, जीरो होगा या एक होगा या दो होगा या तीन होगा। अब देखिए इस बारह से विभक्त होने के लिए आपको दो चीजों को फॉलो करना पड़ेगा, एक तो चार से और एक तो तीन से। तो भाई साहब चार से नियम तो फॉलो कर ही रहा है चौबीस, केवल तीन को देखना है तो देख लो, तीन दो पाँच चार नौ गया, और पाँच एक छः सात तेरह, तेरह में क्या जोड़ दें कि तीन से कट जाए, तो आप कहेंगे तेरह और दो पंद्रह, यानी दो जोड़ दो, बात हो गई समाप्त, बात हो गई समाप्त। क्लियर हो गया? तो उत्तर क्या हो गया बच्चे? दो, क्योंकि उत्तर क्या हो गया? दो। क्यों? देखो कि तेरह दो कितना हो गया? पंद्रह, और पंद्रह किससे विभक्त हो जाएगा? तीन से। क्लियर हो गई बात? चलो अगला प्रश्न देखो क्या आया था।
अगला बहत्तर से नियम आया था, क्वेश्चन नंबर चौदह। दिया गया था कि एक छह अंकों की संख्या है four x five, four x five seven three y, seven three y, संख्या विभक्त करना है किससे, बहत्तर से, और आपका x प्लस वाई का मान क्या होगा। ऑप्शन चार दिए गए थे, चार आठ नौ छः, चार आठ नौ छः, चार आठ नौ और छः। ठीक है, अब बहत्तर का नियम जानते ही हो, क्या हो जाएगा, आठ और नौ हो जाएगा। बस इसी काम कर लो। ये तीन अंकों पे पहले आठ का नियम देख लो, तीन अंकों पे, इस तीन अंक पे आठ का नियम देखो तो देखो सेवन थ्री वाई है भाई, अंतिम का दो अंक मैं बताया था कि जो कटने वाला हो तो वाई का मान तो हर हाल में दो होगा। चेक करना चाहते हो तो कर भी सकते हो ऐसे, आठ नवा बहत्तर एक, अब यहाँ पर आठ से कटने वाला छः हो जाएगा तो आठ दूना सोलह, भाई यही तो कटेगा, तो y का मान यहाँ से कितना आ गया, छः आ गया। तो अब y आप ले सकते हो छः, y कितना ले सकते हो, छः। तो चलो y को मान लीजिए हमने ले लिया छः। अब नौ का नियम में क्या होता है, जोड़ दो four x five seven three y का मान आपने छः, तो देखो पाँच चार नौ सात तीन दस और छः सोलह, सोलह में क्या जोड़ दें कि नौ से कट जाए तो दो, तो यह एक्स का मान आ गया दो, तो बताओ छः और दो आठ, उत्तर हो गया समाप्त। ये ये छोटी छोटी बातें दिमाग में आपको रखनी है। ये सवाल देखो क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है कि यक्स के किस मान के लिए सात अंकों वाली संख्या four six four six three nine three three nine three x आठ, यक्स आठ किससे विभक्त है, ग्यारह से विभाज्य है, तो यक्स का मान बताना है बस, तो यक्स का मान बताना है डायरेक्ट। ग्यारह से ही नियम है तो ग्यारह का नियम आपको पता होना चाहिए। तो ग्यारह का नियम करो, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह और चौदह चार अट्ठारह माइनस नौ नौ छः पंद्रह, यानी किसकी जरूरत हो जाएगी यक्स के जगह, ये जीरो हो जाए तो तीन की जरूरत हो जाएगी। तो यहाँ क्या करेंगे, तीन लिख देंगे क्योंकि ये पंद्रह और तीन अट्ठारह पे हो जाएगा। क्लियर हो गया बच्चा।
चलिए तो क्वेश्चन नंबर सोलह पे आइए। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कहा था उसकी चर्चा मैं आपसे कर लेता हूं। इसमें नहीं पूछा गया था क्या इस वाले पेपर में? है बहत्तर का ही नियम है, तो ये बहत्तर वाला भी आप लगा लेना। ये बहत्तर है, नहीं बताता हूँ इसमें। एक अट्ठासी का भी आया था, मैं वो भी लिख देता हूँ। देखिए बहत्तर अट्ठासी बहुत ज्यादा आया था। क्वेश्चन था कि सिक्स सात अंकों की संख्या यक्स के किस मान के लिए, केवल यक्स का मान पूछा था, तो आपको बहुत ज्यादा बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं थी। Six nine one three, six nine one three x zero eight, x zero eight वो किससे डिवाइड करना था? अट्ठासी से, अट्ठासी से, तो अट्ठासी आठ और ग्यारह, तो आपका मान किसका पूछा था? केवल एक्स का मान पूछा था, तो एक्स का मान क्या? तो आप बताओ, या तो ग्यारह का नियम फॉलो कर दो या आठ का नियम कर दो, चाहे जिसका भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ तो एक ही मान पूछा है। अगर ग्यारह करोगे आठ प्लस एक्स, आठ प्लस एक्स, आठ एक नौ, नौ छः पंद्रह माइनस, अच्छा पंद्रह प्लस एक्स था ना, अब इस पे माइनस पंद्रह प्लस एक्स माइनस तीन, तीन नौ बारह, यही हुआ। यानी यहाँ पर कितना हो जाएगा, ग्यारह आ जाए, आठ हो जाना चाहिए तभी ना, पंद्रह आठ तेईस माइनस बारह तो हो जाएगा ग्यारह, यानी आठ माना जाएगा। तो कितना आंसर हो गया? अब आठ रख के यहाँ देख लेते तो ये किससे कटता हुआ नजर आएगा, ये आठ से कटता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इन दो सम संख्या के आगे एक सम है तो कट गया। ठीक है, तो चीजें क्लियर हो गई होंगी। सोलह सत्रह बस, चलिए ठीक है, इतना प्रश्न ऐसे ही सभी आए थे दोस्त, तो सभी मैंने आपको करा दिया, एक आध दो प्रश्न और बचे रहे होंगे। ठीक है, तो चलिए अगली क्लास में फिर हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे क्रमिक संख्याओं को ज्ञात करना, क्रमिक संख्याएं कैसे ज्ञात करते हैं, फिर उसके बाद दूसरे दिन उस पर हम आपको प्रश्न कराएंगे। पीछे कल होगी गुणनखंडों पर आधारित प्रश्न के प्रश्न पत्र कराएंगे, कुछ प्रश्न आपको आठ दस ठो, और इसके बाद आपको जो है आगे पढ़ाएंगे भी। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।